हलो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपनी चैनल में आज मैं आप सबके लिए एक ऐसा टॉपिक लेके आई हूँ जिसे सुनकर आप लोग बहुत खुश होंगे दोस्तो बहुत सारे लोग हैं जो बहुत मोटे हैं और अपना वेट लॉस करना चाहते है जिसके लिए वो बहुत exercise करते हैं तरह तरह की दवाईयां खाते हैं पर वो वेट नहीं लॉस कर पाते हैं तो मैं आप सबके लिए एक ऐसा उपचार लेके आई हूँ जिसे आप करके बस साथ दिनों में 10 किलो वेट लॉस कर सकते हैं तो आईए चलते हैं पहले उपचार के इसके लिए हमएं चाहिए जीरा जो की हर घर में बहुत आसानी से मिल जाता है और एक क्लास पानी अब पानी में दो चम्मच चीरे को भीगो देना है पूरी रात के लिए अगले दिन सुबर इसे खौला ना है जब पानी आधा हो जाए खौल कर तो जीरे को च्छान कर पानी को हलका ठंडा गरिके पीना है ऐसा निरंतर सातीन करने से आप अपना दस किलोवेट लॉस कर सकते हैं सात दिनों में तो आईए मैं आपको लेके चलती हूँ अपने दूसरे उपचार की तरब जिसके लिए हमें चाहिए 50 कराम हरा धनिया एक नीमबू और थोड़ा पानी अब हमें नीमबू धनिया और पानी को मिला कर मिकसर में पेस्ट बना लेना है याद रखें पानी उतना ही देना है जितना आप एक बार में पी सकें अब इसे सुबह सुबह खाली बेट रोजाना साथ दिनों के लिए यूज कीजिए इससे आपके वेट लॉस होगी और आप अपना वजन 10 किलो सिफ साथ दिनों में घटा सकते हैं दोस्तो पहले साथ दिन आप पहला उपचार यूज करते हैं उसके बाद साथ दिन आप दूसरा वाला उपचार यूज करते हैं फिर साथ दिन आप पहले वाला उपचार यूज करते हैं अगर आप इसी तरह यूज करते रहें तो विदिन 1-2 मन्थ आप अपना फैट घट सकते हुए देख सकते हैं और आप पा सकते हैं स्लीम फिट बॉड़ी और दोस्तों सिप साथ दिनों में आप 10 किलो वेट लॉस कर सकते हैं लेकिन आपको कुछ परहेज भी करनी है आपने फैट वाली चीजे नहीं खानी है बनाना नहीं खाना है दोस्तों फल खाना बहुत से अत्मद होता है आप एपल खा सकते हैं औरेंज खा सकते हैं बस बनाना नहीं खाना है क्योंकि बनाना में बहुत ज्यादा कार्बो हाइट्रेट होता है जिसके वाज़े से मुटापा बढ़ती है दोस्तों आपको इस जूस के साथ थोड़ी बहुत एक्ससाइस भी करनी है जैसे वाकिंग करनी है साइकलिंग करनी है रनिंग करनी है बट आपने फास्ट फूट नहीं खाना है जितना हो सके आप फ़ल फ्रूट खाएं जिससे आपको थोड़ी ताकत भी मिले दोस्तों आपको हमारे बताए कहें उपचार को ध्यान भी रखना है और कुछ-कुछ प कमेंट करें अगर आपको कुछ पूछना हो तो हमारे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम फिर मिलेंगे नए घरेलू उपचार के साथ आपका प्रॉब्लम हमारा सॉल्योशन तब तक के लिए फिट रहें और देखत के रहें हमारा चैनल